Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम मई महीने के कंप्लीट Current Affairs का PART 6 देखने वाले हैं। टोटल 8 पार्ट्स में हम मई महीने के Current Affairs को कंप्लीट करेंगे। जो एस्पिरेंट्स हमारे Daily current Affairs देखते हैं उनके लिए रिवीजन करना यहाँ से काफ़ी आसान रहेगा। इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा कि अगर आप हमारे डेली, वीकली और मंथली Current Affairs PDF और जो भी हम topic wise Current Affairs related videos बनाते हैं उनकी PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इन सभी पॉइंट्स को अवश्य पढ़ें। कोई भी आपका डाउट हो, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। 21 मई को कौन सा दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। तो May 21 is observed as anti terrorism day, या जिसे आप हिंदी में बोलेंगे आतंकवाद विरोधी दिवस। ये हर साल मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इसी दिन 1991 में, यानी 1991 में जो हमारे पूर्व प्रधानमंत्री रहे हैं राजीव गांधी, इनकी हत्या कर दी गई थी। और देखिए 21 मई 1991 को तमिलनाडु के श्री पेरम्बदूर में जो है पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की हत्या कर दी गई थी। तो इनके जब ये कैंपेन कर रहे थे वहाँ पर इलेक्शन के लिए, तो इनके पैर छूने के लिए एक लेडी, एक औरत जैसे ही झुकी, उसने अपने शरीर पर विस्फोटक लगाया हुआ था। तो तुरंत जैसे ही इनके पैर छूने के लिए झुकी वो, तो तुरंत से धमाका हुआ और इसी में इनकी हत्या हो गई थी। और उस, उस वक्त जो वीपी सिंह गवर्नमेंट है, इन्होंने बाद में वीपी सिंह गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि हम इसको एंटी टेररिज्म डे के रूप में मनाएंगे। और अगर हम राजीव गांधी से जुड़े हाल ही, हाल ही के Current Affairs की बात करें तो देखिए सीबीआई ऑफिसर रहे हैं के रघुथमन, तो इन्होंने ही राजीव गांधी केस को जो है इसमें जांच किया था। सीबीआई ऑफिसर थे और इनकी हाल ही में जो है मृत्यु हो गई है। ये हमने MCQ फॉर्मेट में भी देखा था, तो याद रखिएगा। किस राज्य ने MOMA market mobile app launch किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So Manipur state launch the MOMA market mobile app. तो चीफ मिनिस्टर जो है मणिपुर के एन बीरेन सिंह, इन्होंने इस मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है। और इस मोबाइल ऐप के थ्रू जो भी निवासी हैं वहाँ पर, स्टेट के निवासी जो हैं वो वेजिटेबल्स, फ्रेश वेजिटेबल्स को ऑर्डर कर सकते हैं और उसकी डिलीवरी इनके बिल्कुल डोर पर ही उपलब्ध करा दी जाएगी। अगर हम मणिपुर की बात करें तो गवर्नर हैं यहाँ की नजमा हेपतुल्ला, कैपिटल है इम्फाल। फ्रेंड्स, मणिपुर से जुड़े इंपॉर्टेंट कुछ स्ट्रेटेजी के देख लेते हैं। देखिए पहले तो आप ये जान लीजिए जूको वैली, ये हाल ही में चर्चा में थी क्योंकि यहाँ पर आगजनी की घटना सामने आई थी। यहाँ पर आग, आग जो है आगजनी काफ़ी हो गई थी। और ये बता दें आपको कि नागालैंड और मणिपुर के बॉर्डर पर स्थित है जूको वैली, याद रखिएगा, पूछ लिया जाता है। साथ ही मणिपुर के जो मेन फेस्टिवल्स हैं ये है डोल जात्रा, लाई हरोबा, जगोई डांस काफ़ी फेमस है यहाँ का, और रासलीला।
साथ ही श्री गोविंदी जी टेम्पल, शहीद मीनार, नूपी लैन जहाँ पर वीमेंस वॉर मेमोरियल कॉम्प्लेक्स है, आईएनए मेमोरियल मोइरांग में है ये, Loktak lake, Keibul Lamjao national park दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मोरे सिरोय हिल्स यहाँ पर है, इंडिया पीस मेमोरियल जिसे रेड हिल कहते हैं ये भी मणिपुर में लोकेटेड है। साथ ही आप ये भी जान लीजिएगा संगाई डियर ये फ्रेंड्स केवल मणिपुर में ही पाया जाता है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है और पूछ लिया जाता है, एस एस सी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो देखिए मैं आपको बता देता हूँ, देखिए ये जो आप देख रहे हैं ये लोकटक लेक है और इसमें जो आप ये ग्रीन लैंड मास देख रहे हैं ना, ये राउंड में ग्रीन लैंड मास जो है इनको बोलते हैं फुमड़ीज। तो ये ऊपर फ्लोट करती रहती है, तैरती रहती है इसमें, लेकिन कभी भी ये डूबती नहीं है इसमें। और इसी तरह की जो ये फुमड़ीज हैं इन्हीं पर ही है वो लेमजाओ जो नेशनल पार्क मैंने आपको बताओ बताया, तो वो इन्हीं इसी पर लोकेटेड है और इसी नेशनल पार्क पर पाया जाता है ये संगाई डियर। साथ ही अगर हम मणिपुर से जुड़े Current Affairs की बात करें तो यहाँ के चीफ मिनिस्टर एन बीरेन सिंह ने हाल ही में एम पेंशन मणिपुर इस मोबाइल ऐप को भी लॉन्च किया था और अमित शाह ने मणिपुर में थौबल डैम इसको भी इनॉग्रेट किया था। साथ ही आपको बता दें कि मणिपुर जो है वन धन विकास योजना के लिए एक मॉडल स्टेट के रूप में उभरा है। ये भी हमने MCQ फॉर्मेट में कवर किए थे, तीनों ही क्वेश्चन कवर किए थे। अच्छा, जो ये एम पेंशन है इसको मणिपुर हटा के इस तरह से पूछा जा सकता है कि एम पेंशन ऐप किस राज्य में लॉन्च किया गया, तो आंसर होगा मणिपुर। हाल ही में केंद्र सरकार ने डीएपी उर्वरक पर सब्सिडी में कितने प्रतिशत की वृद्धि की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So recently the central government has increased the subsidy on DAP fertilizer by 140%. DAP का मतलब क्या है? डाई अमोनियम फॉस्फेट। तो पहले ये पर बैग की अगर हम बात करें तो पाँच सौ रुपये पर बैग के हिसाब से मिलता था, अब ये बारह सौ रुपये पर बैग के हिसाब से जो है मिलेगा। तो 140% की यहाँ पर इंक्रीज की गई है सब्सिडी। और आपको बता दें कि 2021-22 में जो टोटल फर्टिलाइज़र सब्सिडी देने का जो भारत का जो बजट था ये 94,305 करोड़ का था। तो अब ये जो है 79, माफ़ कीजिएगा, पहले ये 79,530 करोड़ का था और अब ये बढ़कर 94,305 करोड़ का हो गया है। निम्नलिखित में से किसे ओला द्वारा समूह मुख्य सूचना अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. So Rakesh Bhardwaj has been appointed as the group chief information officer by Ola. तो ये मैंने आपको बता दिया कि राकेश भारद्वाज को अपॉइंट किया गया है चीफ इंफॉर्मेशन ऑफिसर ओला द्वारा। और ओला की अगर हम बात करें तो इसके चेयरमैन एंड ग्रुप सीईओ हैं भविश अग्रवाल और हेडक्वार्टर्स है बेंगलोर, कर्नाटक में।
एशिया प्रशांत में दूसरा सबसे बड़ा बीमा प्रौद्योगिकी बाजार कौन सा देश है? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option A. So India is the second largest insurance technology market in the Asia Pacific. तो यहाँ से देखते हैं, देखिए किसके द्वारा रिपोर्ट जारी की गई है ये, S and P global market intelligence data. तो इसने ये कहा है कि इंडिया जो है, अगर हम एशिया पैसिफिक की बात करें तो यहाँ पर दूसरा लार्जेस्ट इंश्योरेंस टेक्नोलॉजी मार्केट है। और इसने ये भी कहा है कि जो एशिया पैसिफिक है यहाँ पर कम से कम 335 प्राइवेट इंश्योरटेक्स जो है ऑपरेट कर रहे हैं। इंश्योरटेक का मतलब क्या हुआ, जैसे कि नाम से देखो इंश्योरेंस प्लस टेक्नोलॉजी, यानी जो इंश्योरेंस टेक्नोलॉजी डिजिटल तरीके से या फिर टेक्नोलॉजी यूज़ करके अपने प्रोडक्ट्स को बेचती हैं, अपना ऑपरेशन चलाती हैं, उन्हें बोलते हैं इंश्योरटेक्स। तो यहाँ पर यह भी कहा गया है कि चाइना और इंडिया एशिया पैसिफिक में जो आधे आधे प्राइवेट इंश्योरटेक कंपनीज केवल चाइना और इंडिया से ही हैं, ठीक है। तो लगभग 50% चाइना और इंडिया ही यहाँ पर कवर करता है। साथ ही ये भी कहा है कि इंडिया में 66 इंश्योरटेक कंपनीज हैं, जो मैंने आपको बताया इंश्योरटेक कंपनीज हैं, भारत में 66 इंश्योरटेक कंपनीज हैं। आगे बढ़ते हैं तो देखिए एशिया पैसिफिक क्या है, ये पूरा रीजन, ये है अपना भारत और ये पूरा एशिया पैसिफिक रीजन कहलाता है। इसकी कोई स्पेसिफिक डेफिनेशन नहीं है कि एशिया पैसिफिक को क्या कहा जाए, तो केवल ऐसे ही इस तरह से रीजन दर्शाया गया है यहाँ पर, तो ये याद रखिएगा एशिया पैसिफिक रीजन है ये। संवाद और विकास के लिए सांस्कृतिक विविधता का विश्व दिवस और अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So world day for cultural diversity for dialogue and development and international tea day are observed on twenty first May. तो दोनों ही दिन ये 21 मई को मनाए जाते हैं। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें, देखिए टी के बारे में बात करते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो देखिए आपको पता होगा कि हमारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, ठीक है, 30 गोल्स हैं। तो उनमें जो गोल 1 है, जो एक्सट्रीम पॉवर्टी को रिड्यूस करना, और आपका गोल नंबर 2 है फाइट अगेंस्ट हंगर, गोल 5 है एम्पावरमेंट ऑफ वीमेन, और गोल 15 है sustainable use of terrestrial ecosystem. तो इन पांचों की पूर्ति करता है आपका टी प्रोडक्शन, ठीक है, क्योंकि देखिए अगर टी जो टी इंडस्ट्री है कई लोगों को रोज़गार देती है तो पॉवर्टी भी इससे कम होती है और हंगर की समस्या इससे दूर हो जाती है। दूसरा ये है कि इस आप देखेंगे टी सेक्टर में कई महिलाएं काम करती हैं, ठीक है, तो इस हिसाब से टी इंडस्ट्री काफ़ी इंपॉर्टेंट है। टी बोर्ड ऑफ इंडिया ये कोलकाता वेस्ट बंगाल में है, और आपको बता दें कि वर्ल्ड में इंडिया जो है ये सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है टी का, और पहले नंबर पर चाइना है। तो कहाँ कहाँ प्रोड्यूस की जाती है ये सभी स्टेट्स हैं, आप देख सकते हैं, अरुणाचल प्रदेश, बिहार, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, वेस्ट बंगाल, कर्नाटक, केरल एंड तमिलनाडु।
किस बैंक ने एमएसएमई और कृषि क्षेत्र के लिए एक digital loan processing system launch किया है? सही आंसर होगा option C. So IDBI bank launched a digital loan processing system for MSME and agriculture sector. तो इसके अंतर्गत ये 50 प्रोडक्ट्स यहाँ पर ऑफर कर रहा है अपने लोन प्रोसेसिंग सिस्टम। मतलब जो ये लोन प्रोसेसिंग सिस्टम जो होता है इसको इसने पूरी तरह से अब डिजिटाइज कर दिया है, इसका डिजिट इसका डिजिटलीकरण आप कह सकते हैं कर दिया गया है। आपको बता दें कि जो ये आईडीबीआई है ये पहले development financial institute development financial institution के रूप में इसको इस्टेब्लिश किया गया था 1 जुलाई 1964 को। उसके बाद फिर इसको शेड्यूल्ड बैंक का दर्जा दिया गया आरबीआई द्वारा, कब? 1 अक्टूबर 2004 को। आईडीबीआई बैंक की अगर बात करें तो चेयरमैन है एम आर कुमार और मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ हैं राकेश शर्मा। और आपको बता दें कि लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन यानी एलआईसी इसकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है, यानी ये एलआईसी की सब्सिडरी आप कह सकते हैं आईडीबीआई बैंक को। किस एजेंसी ने केयर्न इंडिया पर 5.25 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. So SEBI has imposed a fine of 5.25 crore on Cairn India. तो सेबी यानी securities and exchange board of India, इसने केयर्न इंडिया पर जो है जुर्माना लगाया है। क्यों लगाया है? क्योंकि स्टॉक मार्केट फ्रॉड प्रैक्टिस करते हुए इनको सेबी ने पकड़ा है। मतलब इस तरह से इन्होंने, सेबी ने इस पर कहा है कि आपने जो है स्टॉक मार्केट फ्रॉड किया है। आपको बता दें कि जो केयर्न इंडिया है ये वेदांता लिमिटेड के साथ मर्ज हो गई थी और ये ऑयल एंड गैस कंपनी है। तो 5.25 करोड़ का यहाँ पर जुर्माना लगाया है सेबी ने। देखिए फ्रेंड्स, तो किस लिए लगाया है? SEBI says that Cairn and its directors made the public announcement of buyback without any intent to fulfil it. अब ये बायबैक का मतलब क्या है? देखिए कंपनी ने, मान लीजिए पहले कंपनी ने अपने जो शेयर्स हैं उनको ऑफर किया, तो किसी ने उसको खरीद लिए, तो जिसने खरीदे वो हो गया आप शेयर होल्डर। अब कंपनी उनको फिर से दोबारा उनको बाय करना चाहती है, यानी रीपर्चेस करना चाहती है, उसी शेयर होल्डर से अपने शेयर जो है वापस रीपर्चेस करना चाहती है, तो उसको बोलते हैं बाय बैक। और इसके लिए जो है ये जो शेयर रीपर्चेस करते हैं ये मार्केट प्राइस से ज़्यादा प्राइस पर जो है रीपर्चेस किए जाते हैं, तो इसको बोलते हैं बाय बैक। और हाल ही में सेबी ने आपको पता होगा कि अंबानी ब्रदर्स दोनों पर ही 25 करोड़ रुपए का फाइन लगाया था, पेनल्टी लगाई थी।
एटलस वी रॉकेट ने किस देश के लिए S B I R S Geo five missile warning satellite launch किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So Atlas V rocket launched S B I R S Geo five missile warning satellite for U S A space force. और यहाँ पर एस बी आई आर एस, ठीक है, तो जियो फाइव इसका मतलब है space based infrared systems geosynchronous earth orbit flight five. Rajendra Singh Jadeja, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस खेल के पूर्व खिलाड़ी और कोच थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So Rajendra Singh Jadeja who passed away recently was a former player and coach of cricket. तो ये सेलेक्टर के रूप में भी काम किया इन्होंने, कोच के रूप में भी काम किया और टीम मैनेजर के रूप में भी कार्य किया है। कहाँ पर? सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन में। बीसीसीआई के मैच रेफरी भी रहे हैं। निम्नलिखित में से किसने वर्धमान हेल्थ स्पेशलिटीज को 40 मिलियन यूएस डॉलर में अधिग्रहित किया है, यानी एक्वायर किया है? तो इसका सही आंसर होगा option A. So Aknamed has acquired Vardhman Health Specialities for 40 million US dollar. तो ये बेंगलुरु बेस्ड एक कंपनी है जो कि फार्मा सेक्टर में कार्य करती है, हेल्थ सेक्टर में कार्य करती है। इस तरह से वर्धमान हेल्थ स्पेशलिटीज़ है, ये भी हेल्थ प्रोडक्ट्स बनाती है, तो इसको एक्वायर कर लिया है। जेके दत्त, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस एजेंसी के महानिदेशक थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. JK Dutt who passed away recently was the director general of National Security Guards, यानी एनएसजी, इसके डायरेक्टर जनरल थे ये। तो देखिए, आपको पता होगा छब्बीस ग्यारह मुंबई अटैक जो हुआ था, तो इसमें कई स्थानों को टारगेट किया गया था। लश्कर तैयबा के जो टेररिस्ट थे, जैसे ताज होटल को, नरीमन हाउस को, छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस जो है वहाँ पर, तो इन सभी में अटैक हुआ था। तो इसमें इन्होंने काफ़ी काफ़ी अहम भूमिका निभाई थी, क्योंकि यहाँ पर एनएसजी द्वारा ऑपरेशन ब्लैक टोर्नेडो इसको लॉन्च किया गया था। जो भी छुपे हुए आतंकवादी थे उनको बाहर निकालना, ये ऑपरेशन था छब्बीस ग्यारह मुंबई अटैक से रिलेटेड, ऑपरेशन ब्लैक टोर्नेडो। तो इसको हेड किया था इन्होंने और इनका हाल ही में निधन हो गया है। इकतालीस साल की सेवा के बाद किस भारतीय नौसेना के जहाज को सेवा से मुक्त कर दिया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. INS Rajput has been decommissioned after 41 years of service. तो देखिए, आईएनएस राजपूत जो कि इंडियन नेवी की फर्स्ट डेस्ट्रॉयर शिप है, इसे वाइजैक नेवल डॉकयार्ड पर डीकमीशन कर दिया गया है, यानी कि सेवा से रिटायर कर दिया गया है।
आईएनएस राजपूत को यूक्रेन के 61 कम्युनर्स शिपयार्ड में नेडेजनी यानी होप नाम से कंस्ट्रक्ट किया गया था। 4 मई 1980 को इसे जॉर्जिया की पोर्ट सिटी पोती में कमीशन किया गया था। इसका मोटो है राज करेगा राजपूत, और इसने कई सारे भारत से जुड़े हुए महत्वपूर्ण नेवल ऑपरेशंस में भाग लिया था। आगे बढ़ते हैं। कोविड 19 हेट क्राइम एक्ट किस देश से संबंधित है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. Covid 19 hate crimes act is related to United States of America. देखिए, यूनाइटेड स्टेट्स के प्रेसिडेंट जो बाइडेन ने एशियन अमेरिकन्स पर हाल ही में बढ़ते अटैक्स को देखते हुए कोविड 19 क्राइम्स एक्ट को साइन कर दिया है, जिससे कि इस तरह के मामलों से अब कानूनी, कानूनी रूप से निपटा जा सके। जब से कोविड 19 की शुरुआत हुई है तभी से एशियन अमेरिकन्स यूएसए में हिंसा का शिकार हो रहे हैं और फॉर्मर प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप द्वारा कोविड 19 को कुंग फ्लू जैसे नाम दिए जाने का भी विपरीत असर अमेरिका में देखने को मिला है। आगे बढ़ते हैं। न्यायमूर्ति संजय यादव किस उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश होंगे? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. Justice Sanjay Yadav will be the new chief justice of Allahabad high court. तो देखिए, सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम जिसको हेड किया जाता है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया द्वारा, तो फिलहाल है एन वी रमना, तो इन्होंने सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम को हेड किया है और इन्होंने रिकमेंड किया है कि जस्टिस संजय, संजय यादव इलाहाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बनेंगे। और इससे पहले गोविंद माथुर थे जो कि अब, अ, रिटायर हो चुके हैं, और जो ये संजय यादव हैं ये अब तक एक्टिंग चीफ जस्टिस के रूप में कार्य कर रहे थे। फ्रेंड, जल्दी से समझेंगे कि ये कॉलेजियम सिस्टम क्या होता है। देखिए, कॉलेजियम सिस्टम के अंतर्गत जजेस की अपॉइंटमेंट एंड ट्रांसफ़र के लिए एक फोरम द्वारा डिसाइड किया जाता है और इस फोरम में भारत के मुख्य न्यायाधीश और 4 सुप्रीम कोर्ट के सबसे वरिष्ठ न्यायाधीश इसमें शामिल होते हैं। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि आर्टिकल 124 ये सुप्रीम कोर्ट के जजेस से के अपॉइंटमेंट से रिलेटेड है। साथ ही आर्टिकल 217 ये हाई कोर्ट जजेस की अपॉइंटमेंट से संबंधित है। आगे बढ़ते हैं। कौन सा दूसरा सबसे अमीर एशियाई और दुनिया का 14वां सबसे अमीर व्यवसायी बन गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. So Gautam Adani has become the second richest Asian and fourteenth richest businessman in the world. तो गौतम अडानी की टोटल संपत्ति है 66.5 बिलियन यूएस डॉलर और ये एशिया के दूसरे सबसे अमीर और ओवरऑल यानी वर्ल्ड के 14वें सबसे रिचेस्ट बिजनेसमैन बन गए हैं। और एशिया के रिचेस्ट कौन है? मुकेश अंबानी।
ये पूरी लिस्ट है। पहले नंबर पर मुकेश अंबानी है, एशिया की अगर बात करें दूसरे नंबर पर है गौतम अडानी, तीसरे पर है जोंग शैनसोन। तो ये तीन आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय जैव अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. International day for biological diversity is observed on May 22। और फ्रेंड्स इसका इस बार थीम रहा है 2021 में we are part of the solution. देखिए भारत में चार बायोडाइवर्सिटी हॉट स्पॉट्स हैं। फ्रेंड्स बायोडाइवर्सिटी का मतलब होता है जहाँ पर आपको कई वैरायटी देखने के लिए मिले, यानी कि प्लांट्स की, एनिमल्स की और माइक्रो ऑर्गेनिज्म स्पीसीज जो होती हैं इनकी वैरायटी देखने को मिले, अलग अलग स्पीसीज हों, अलग अलग इकोसिस्टम लेवल्स जहाँ पर हों उनका वेरिएशन देखने को मिले। तो इस तरह की जो प्रमुख जगह हैं उन्हें बोलते हैं हॉट स्पॉट्स। तो देखिए भारत में कौन कौन सी हैं, एक तो हिमालयाज है, इंडो बर्मा रीजन है, द वेस्टर्न घाट्स हैं और सुंदालैंड। ये चारों की चारों जो हैं भारत की बायोडाइवर्सिटी हॉट स्पॉट्स हैं। और आपको बता दें कि पूरे वर्ल्ड में अब तक लगभग 36 बायोडाइवर्सिटी हॉट स्पॉट्स रिकॉग्नाइज किए गए हैं और इनमें जो Andes mountains tropical hot spots हैं ये वर्ल्ड का मोस्ट डाइवर्स हॉट स्पॉट है, मतलब सबसे ज़्यादा वैरायटी आपको यहीं पर देखने के लिए मिलेंगी। साथ ही सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके लिए है कि जो 2021 से 2030 का डिकेट है, यानी कि दशक है, इसको United Nations UN Decade of Ocean Science for Sustainable Development and UN Decade on Ecosystem Restoration, इन दोनों के रूप में मना रहा है। तो इसको आप जरूर ध्यान रखिएगा और नोट कर लीजिएगा। दुनिया के सबसे बड़े हिमखंड का नाम बताइए जो हाल ही में अंटार्कटिका के तट से टूटकर अलग हुआ। ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. So A seventy six is the world's largest iceberg that has recently broken off the coast of Antarctica. ये आप देख रहे हैं, ये पूरी एक आइस शीट है, या जिसको आप बोलते हैं आइस सेल्फ, रोने आइस सेल्फ है ये पूरा पूरी जमी हुई है ये। अब यहाँ से ये आइसबर्ग अलग हो गया है, ए सेवेंटी सिक्स अलग हो गया और ये अंटार्कटिका में जो वेडल सी है इसमें जाकर अब जो है इसमें अब तैरने लगेगा ये, तो इसको बोलते हैं, इस तरह से अलग हुआ है। तो क्या नाम है, आइसबर्ग ए सेवेंटी सिक्स। तो ये रोने आइस सेल्फ का पार्ट था, इससे अलग होकर ये अब वेडल सी में फ्लोट कर रहा है। और देखिए कितना लंबा है फ्रेंड्स, ये 170 किलोमीटर्स का है ये और 25 किलोमीटर्स वाइड है, मतलब कि न्यू दिल्ली का 3 टाइम्स है ये, इतना बड़ा आइसबर्ग जो है अलग हुआ है। और आपको बता दें कि इस आइसबर्ग को कॉपरनिकस सेंटिनल उपग्रह द्वारा देखा गया है।
तो आपको पता है जिस तरह से कि क्लाइमेट वार्म हो रहा है तो उस हिसाब से ये सभी अपने जो आइस शेल्फ से अलग हो जाता है और जो आपका अंटार्कटिका है उसमें बह जाते हैं। तो ये पूरा जो भी आपका जो मेल्ट हो रही है, स्नो मेल्ट हो रही है, ये सब क्लाइमेट का असर है, क्योंकि क्लाइमेट जो है काफ़ी तेज़ी से वार्म होता जा रहा है। देखिए आइसबर्ग होता क्या है, हम आइसबर्ग के बारे में पढ़ रहे हैं, तो आइसबर्ग होता क्या है। देखिए आइसबर्ग ग्लेशियर की एक आप सोच, आप ग्लेशियर होता है पूरा आइस से बना हुआ होता है, तो उसका एक पार्ट जब टूटने के बाद ओपन वाटर में बहने लगे, टूटकर किसी ओपन वाटर में चला गया और वहां पर बहने लगे, तो उसको बोलते हैं आइसबर्ग। ये आप देख सकते हैं आइसबर्ग, ये मान लीजिए कोई समुद्र है और ये ऊपर का हिस्सा है, तो हमको लगता है कि कितना बड़ा है, लेकिन फ्रेंड्स ये केवल वन नाइन्थ पार्ट ही ऊपर होता है, नीचे ज़्यादातर हिस्सा होता है इसका, एट नाइन्थ पार्ट नीचे है और वन नाइन्थ पार्ट इसका ऊपर होता है। किस एजेंसी ने इनसाइडर ट्रेडिंग मानदंडों के उल्लंघन के लिए बायोकॉन पर कुल 14 लाख रुपए का जुर्माना लगाया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. So SEBI has imposed a total penalty of rupees 14 lakh on Biocon for violation of insider trading norms. तो बायोकॉन पर लगाया है और इसके जो सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है नरेंद्र चिरमुले, इन पर लगाया है। किस लिए? इनसाइडर ट्रेडिंग नॉर्म्स को वायलेट करने पर। इनसाइडर ट्रेडिंग क्या होती है फ्रेंड्स? देखिए मान लीजिए एक्स डायरेक्टर है किसी कंपनी का, एक्स को पता है कि उसकी कंपनी कब अच्छा परफॉर्म कर रही है, एक्स को पता है कि उसकी कंपनी कब किस कंपनी के साथ मर्ज हो रही है, एक्स को पता है कि कब उसकी कंपनी जो है वित्तीय घाटे में जा रही है, यानी अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है, तो उसका फ़ायदा उठा सकती है, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन पब्लिक के पास तो नहीं है। जो बाहर के लोग हैं जो उस कंपनी के शेयर खरीदते हैं उनके पास तो ये इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन इसके पास है क्योंकि ये कंपनी में काम करता है जो एक्स बंदा है। तो अब ये इस जानकारी का फ़ायदा उठा सकता है। ये अब क्या कर सकता है, या तो ये इन्फॉर्मेशन किसी को पास कर सकता है, या ये अपने शेयर उस कंपनी में जो इसके शेयर हैं उनको बेच सकता है। और ये इस बारे में किसी को जो सेबी है उसको इन्फॉर्म भी नहीं कर रहा है कि मैंने अपने शेयर जो है ट्रेड किए हैं, अपनी कंपनी से हटा दिए हैं, मतलब सिचुएशन के हिसाब से अगर अच्छा परफॉर्म कर रही है तो हो सकता है कि और शेयर ले ले, अगर अच्छा परफॉर्म नहीं करने वाली है इसको पता चल गया है तो हो सकता है अपने शेयर बेच दे। और इसने ये बात सेबी को भी रिपोर्ट नहीं की है, तो इसको बोलते हैं इनसाइडर ट्रेडिंग, यानी जो आपका कंपनी का अंदर का ही जो बंदा है वही जो है इस तरह के फ़ायदे उठा ले रहा है, जो कि इलीगल है। बात करते हैं बायोकॉन की, तो इसके सीईओ और एमडी हैं सिद्धार्थ मित्तल, एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन है किरण मजूमदार शॉ, हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में। और हाल ही में हमने क्या पढ़ा था कि सेबी ने केयर्न इंडिया पर 5.25 करोड़ रुपए का फाइन लगाया है। किस लिए? बाय बैक फ्रॉड के बारे में। बाय बैक बाय बैक भी हमने समझा था ये क्या होता है। आगे बढ़ते हैं।
सुंदरलाल बहुगुणा जिनका हाल ही में निधन हो गया, ये एक प्रसिद्ध क्या थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. Sunderlal Bahuguna who passed away recently was a noted environmentalist. तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो देखिए ये चिपको मूवमेंट से जुड़े हुए थे। चिपको मूवमेंट जो है ये डिफॉरेस्टेशन से जुड़ा हुआ मूवमेंट था, इसके अगेंस्ट ये मूवमेंट था जिसमें कि इन्होंने पेड़ों पेड़ों से चिपक गए थे, इन्होंने काटने ही नहीं दिया। तो 1970 इसके दशक में इसकी शुरुआत हुई थी उत्तराखंड में, और ये खुद भी उत्तराखंड के ही हैं। तो मरोदा विलेज है ये, टिहरी गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में उत्तराखंड में, यहाँ पर इनका जन्म हुआ था। और ये फ्रीडम फाइटर भी रहे हैं, ये भी आप याद रखिएगा, दोनों तरह से पूछा जा सकता है, फ्रीडम फाइटर भी रहे हैं। और टिहरी डैम आप जानते होंगे उत्तराखंड में है, तो इस डैम को बनने में भी इन्होंने काफ़ी जो है इसकी आलोचना की थी। तो 1972 में इन्होंने लोगों को इकट्ठा किया और शांतिपूर्वक इन्होंने जो पेड़ काटे जाते थे उनके खिलाफ इन्होंने अपना विरोध दर्ज कराया, चिपको मूवमेंट की तरह, जिसे बोलते हैं हग द ट्रीज मूवमेंट. और 1987 में जो ये चिपको मूवमेंट था 1987 में, इसको राइट लाइवलीहुड अवार्ड भी मिला था, जिसे कि अल्टरनेटिव नोबेल प्राइज़ बोला जाता है। साथ ही जो आपके सुंदरलाल बहुगुणा थे, इन्हें जमनालाल बजाज अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। 1981 में इन्हें पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया जाना था, लेकिन उन्हें इस अवार्ड को रिजेक्ट कर दिया था। फिर 2009 में इनको पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। आगे बढ़ते हैं। भारत और किस देश ने सैन्य सहयोग पर समझौता ज्ञापन यानी एमओयू का नवीनीकरण किया है? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option B. India and Oman renewed the memorandum of understanding on military cooperation. तो मिलिट्री कॉरपोरेशन जो है चलता रहेगा इंडिया और ओमान के बीच में, इसी बारे में इन्होंने एक एमओयू को साइन किया है। ओमान की अगर हम बात करें तो ओमान के सुल्तान है हैतम बिन तारिक अल सैद, कैपिटल है मस्कट और करेंसी है ओमानी रियल। ये है फ्रेंड्स ओमान, ये पूरा अरब पेनिनसुला है, ये गल्फ ऑफ अमन है, ये पर्शियन गल्फ है, ये गल्फ ऑफ एडन है, ये रेड सी है, यहाँ पर ये गल्फ ऑफ सुएज है, तो सुएज कैनाल भी यहाँ पर है, ये है गल्फ ऑफ अकाबा और यहाँ पर है मेडिटेरियन सी, इसराइल के इधर ये पूरा मेडिटेरियन सी है। तो इस तरह की लोकेशन आपको मालूम होनी चाहिए अगर आप बैंक के अलावा और किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसने ऑक्सीजन पुनर्चक्रण प्रणाली तैयार की है? सही आंसर होगा option C. So Indian Navy has designed an oxygen recycling system. तो इस क्वेश्चन में इतना ही जानने के लिए है किसने, देखिए जो ये आपके मयंक शर्मा हैं, लेफ्टिनेंट कमांडर हैं, जो डाइविंग स्कूल है सदर्न नेवल कमांड का, तो इन्होंने एक ऑक्सीजन रिसाइकलिंग सिस्टम इसको डिजाइन और कंसेप्चुअलाइज किया है। तो सदर्न नेवल कमांड जो है इसका हेडक्वार्टर्स कोची केरल में है।
कोविशेल्फ क्या है? तो चार ऑप्शन हैं आपके पास, क्या ये वायरस है, क्या ये मेडिसिन है, क्या ये कोविड टेस्ट किट है, क्या ये isolation home for Covid patients है। ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option C. So CoviSelf is a COVID nineteen test kit. जानते हैं इसके बारे में। देखिए, Indian Council of Medical Research यानी आईसीएमआर ने एक self use rapid antigen test इसको मंजूरी दी है। किसके द्वारा बनाया गया है? माई लैब डिस्कवरी सॉल्यूशंस, इसके द्वारा ये बनाया गया है और इस ना, इस टेस्ट का नाम है कोविशेल्फ। तो इसमें जो है आपका रिजल्ट 15 मिनट्स के अंदर आ जाता है और 250 रुपीज़ की ये पूरी किट आती है। और इसमें आपका जो नेजल स्वैब है ये इसमें भी किया जाता है, लेकिन इतना डीप नहीं किया जाता है, मतलब इतना डिस्कम्फर्ट इसमें नहीं फील होता है। हाईयांग टू डी समुद्र विज्ञान उपग्रह किस देश ने प्रक्षेपित किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सीधे सही आंसर पर लिए चलते हैं option C. So China launched Haiyang two D oceanography satellite. तो देखिए, कोई मैरीन डिजास्टर्स से ना हो पाए, मतलब होता तो है ही, लेकिन इसके बारे में पहले ही अलर्ट हो जाए और इसका जो, जो अफेक्ट है वो कम से कम किया जा सके, तो इस, इसके लिए ओशन मॉनिटरिंग सैटेलाइट चाइना ने एक लॉन्च की है। और ये जो है all weather round the clock dynamic ocean environment monitoring system है। राउंड द क्लॉक का मतलब होता है सातों दिन चौबीस घंटे, मतलब हर टाइम। इसका मतलब होता है round the clock. Round the clock का हिंदी मीनिंग यही होता है कि मतलब हर टाइम। और लॉन्ग मार्च फोर बी रॉकेट से इसको लॉन्च किया है। क्या नाम है? Haiyang two D, H Y two D भी आप याद रखिएगा, इस तरह से भी पूछा जा सकता है। और हाल ही में देखिए चाइना से जुड़े अगर हम Current Affairs की बात करें, अगर इसी सेगमेंट में हम बात करें तो चाइना ने पिछले साल वर्ल्ड की फर्स्ट सिक्स जी टेस्ट सैटेलाइट इसको लॉन्च किया था या इसको भेजा था ऑर्बिट में। और हाल ही में चाइना ने, चाइना ने अपना जो जूरोंग ये रोवर है इसको मार्स पर उतार दिया है। तो याद रखिएगा जूरोंग ये रोवर है, इसको चाइना ने मार्स पर उतारा है, मार्स यानी red planet. E Y renewable energy country attractiveness index में भारत की रैंक क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। सो इंडिया की रैंक है थर्ड, किसमें? E Y renewable energy country attractiveness index में। जानते हैं इसके बारे में। तो देखिए भारत ने जो है अब तक, पहले तो आपको ये बता दें कि जो सोलर पीवी कैपेसिटी है भारत में ये 39 गीगावाट की है और इसी के, इसी को देखते हुए भारत की थर्ड पोजीशन है जो ई वाई का renewable energy country attractiveness index है। इसमें यूएस पहले नंबर पर है और चाइना दूसरे नंबर पर है। कौन सा एडिशन रहा है ये? फिफ्टी सेवन्थ एडिशन रहा है ये। ई वाई, ई वाई का मतलब होता है अर्नस्ट एंड यंग, ये एक लंदन बेस्ड एजेंसी है।
और इसमें इन्होंने ये भी कहा है कि 2020 में जो global renewable energy capacity investment रहा है, यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी में जो जो इन्वेस्टमेंट रहा है ग्लोबली यानी पूरे विश्व में, वो दो परसेंट जो है बढ़ा है। 2020 में दो परसेंट बढ़ा है, मतलब पिछले साल की तुलना में। और आपको बता दें, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए, भारत जो है 2030 तक 450 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी पावर कैपेसिटी हासिल करना चाहता है। ये टारगेट आप याद, याद रखिएगा, कब तक? 2030 तक। और कितनी? 450 gigawatt. The world choreography award 2020 जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? सही आंसर होगा option D. So Suresh Mukund has become the first Indian to win the world choreography award 2020। तो देखिए, ये tenth annual world choreography award 2020 जीता है सुरेश मुकुंद ने। और किस कैटेगरी में जीता है? टीवी रियलिटी शो और कंपटीशन कैटेगरी में इन्होंने जीता है। तो एक इंडियन डांस क्रू है, एक समूह है, द किंग्स इसका नाम है। तो इसके डायरेक्टर एंड कोरियोग्राफर हैं ये। आपको बता दें कि जो ये वर्ल्ड कोरियोग्राफी अवार्ड है, इसको ऑस्कर्स ऑफ डांस भी बोला जाता है और इसकी स्थापना 2011 में एलन वॉल्स द्वारा की गई थी। जगन्नाथ पहाड़िया, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? सही आंसर होगा option D. So Jagannath Pahadia, who passed away recently, was the former chief minister of Rajasthan. तो देखिए, राजस्थान के चीफ मिनिस्टर के साथ साथ ये बिहार और हरियाणा के गवर्नर यानी राज्यपाल भी रह चुके हैं और इनकी कोविड नाइन्टीन की वजह से हाल ही में इनकी मृत्यु हो गई है। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी से ये जुड़े हुए थे, याद रखिएगा कांग्रेस पार्टी के थे। न्यायमूर्ति मार्था कूमे किस देश की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश बनी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. Justice Martha Koome has become the first female chief justice of Kenya. तो पहली फीमेल चीफ जस्टिस बन गई हैं ये केन्या की। केन्या के बारे में अगर जानकारी लें तो यहाँ के प्रेसिडेंट हैं उहुरू केन्याता, कैपिटल है नैरोबी, करेंसी है केनियन शिलिंग। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि United Nations Human Settlements Programme, जिसे यूएन हैबिटेट कहते हैं, एक तो ये, और यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम यानी यूएनईपी, इन दोनों का ही हेडक्वार्टर्स केन्या की जो कैपिटल है नैरोबी, यहाँ पर लोकेटेड है। आयुष्मान भारत कार्यक्रम के तहत स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र स्थापित करने में किस राज्य को पहला स्थान मिला है? सही आंसर होगा option C. Karnataka has been ranked first in establishing health and wellness centres under Ayushman Bharat programme. तो कर्नाटक ने ग्रामीण इलाकों में उचित संख्या में स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र स्थापित किए हैं, इसीलिए इसको फर्स्ट रैंक यहाँ पर दी गई है।
तो 2020-21 के लिए कर्नाटक लीड कर रहा है इस रैंकिंग में। साथ ही आपको बता दें कि गवर्नमेंट का टारगेट था कि 2223 सेंटर बनाए जाएं, लेकिन कर्नाटक ने 3300 सेंटर यहाँ पर अपग्रेड कर दिए हैं। कर्नाटक की बात करें तो यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं बी एस येदियुरप्पा, गवर्नर हैं वाजूभाई वाला और कैपिटल है बेंगलुरु। कर्नाटक के अगर हाल ही में कर्नाटक से जुड़े Current Affairs की बात करें जो कि हमने पहले कवर किए हुए हैं, तो भारत का पहला लिथियम रिजर्व भारत को कर्नाटक के मांड्या डिस्ट्रिक्ट में मिला है। साथ ही विजयनगर कर्नाटक का इकतीसवां डिस्ट्रिक्ट बना। कर्नाटक के सीएम येदियुरप्पा ने अवलोकना सॉफ्टवेयर इसको लॉन्च किया था हाल ही में और इंडिया का first integrated machine tool park ये भी कर्नाटक में ओपन हुआ है। जो हमारे होम मिनिस्टर हैं अमित शाह, इन्होंने Bhadravati rapid action force centre इसको भी कर्नाटक में लॉन्च किया है। साथ ही 2021 खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स ये कर्नाटक में होंगे। और कर्नाटक ने engineering research and development policy इसको लॉन्च किया है। कर्नाटक से जुड़े अगर हम स्टैटिक जीके की बात करें तो कर्नाटक को कहा जाता है वन स्टेट मैनी वर्ल्ड। ये साउथ इंडिया का लार्जेस्ट स्टेट है। इसको स्टेट ऑफ मैसूर के नाम से जाना जाता था। उन्नीस सौ तिहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी थ्री में इसे कर्नाटक नाम दे दिया गया था। आपको बता दें कि ये इकलौता ऐसा सदर्न स्टेट है, यानी साउथ का ऐसा राज्य है जो बाकी के जो चार सदर्न स्टेट हैं इनसे लैंड बॉर्डर शेयर करता है। अगर हम यहाँ के नेशनल पार्क्स की बात करें तो Anshi national park, Bandipur, Bannerghatta, Kudremukh, Nagarhole ये सभी यहाँ पर हैं। और Bhadra wildlife sanctuary, Dandeli Anshi tiger reserve जिसे काली टाइगर रिजर्व भी बोलते हैं, ये भी कर्नाटक में ही स्थित है। आपको बता दें अगर हम भारत में जो नेशनली प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट्स हैं इनकी संख्याओं की बात करें तो सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र, सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में है, उसके बाद दूसरे नंबर पर कर्नाटक में है। कर्नाटक में आपके विजयनगर अंपायर जो है हम हम्पी में, तो इसके जो अवशेष हैं और पट्टडकल मॉन्यूमेंट जो है ये, ये दोनों ही यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं और ये कर्नाटक में स्थित हैं। साथ ही कुद्रेमुख माउंटेन रेंज जो कि हॉर्स, जो घोड़े का जो फेस होता है उसकी तरह दिखती है, Jog falls, Gokak falls, Shivasamudra falls और बादामी केव टेम्पल्स ये भी कर्नाटक में हैं। सभी पॉइंट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इसको आपको जो है याद रखना चाहिए। किस देश ने कोविड नाइन्टीन वेरिएंट का पता लगाने के लिए ग्लोबल पेंडेमिक राडार लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option A, United Kingdom launched global pandemic radar to detect COVID nineteen variants. देखिए United Kingdom World Health Organization और जो बाकी के पार्टनर कंट्रीज़ हैं इनके साथ मिलकर ग्लोबल पेंडेमिक रडार पर कार्य करेगा। इसका मकसद है कि कोविड नाइन्टीन के जो वेरिएंट्स हैं उनको आइडेंटिफाई किया जा सके और कोविड नाइन्टीन जैसी बीमारी अगर इन फ्यूचर कभी आती हैं तो उनसे सही रूप को सही रूप से उन्हें हैंडल किया जा सके, उनका ट्रीटमेंट जल्द से जल्द प्रोवाइड किया जा सके, उनकी वैक्सीन जल्द से जल्द डेवलप की जा सके।
निम्नलिखित में से किसने 50 बिलियन यूएस डॉलर की वैश्विक टीकाकरण योजना प्रस्तावित की है? सही आंसर होगा option C. So International Monetary Fund यानी IMF has proposed a 50 billion US dollar global vaccination plan. तो इस जो प्लान जो आईएमएफ ने लॉन्च किया है 50 बिलियन यूएस डॉलर का, इसका टारगेट है कि 2021 के अंत तक कम से कम 40% जो जनता है पूरे विश्व की, इसको वैक्सीन लग जाए और 2022 के फर्स्ट हाफ तक यानी पहले छः महीने तक 60% लोगों का वैक्सीनेशन कार्य पूरा हो जाए। आईएमएफ की अगर हम बात करें तो इसकी मैनेजिंग डायरेक्टर हैं क्रिस्टलिना जॉर्जिया जॉर्जिवा, ये बुल्गारिया की हैं। ये याद रखिएगा फ्रेंड्स किस कंट्री की हैं, क्योंकि पूछा जा चुका है, सेम क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि जो आईएमएफ की जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं ये किस कंट्री से हैं, तो याद रखिएगा बुल्गारिया की हैं ये। और हेडक्वार्टर से आईएमएफ का वॉशिंगटन डीसी में। इसकी चीफ इकोनॉमिस्ट हैं गीता गोपीनाथ। 190 मेंबर कंट्रीज़ हैं। साथ ही आपको बता दें कि ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस के फलस्वरूप 1944 में आईएमएफ का गठन किया गया था और लेकिन इसने अपना ऑपरेशन 1945 में शुरू किया। छठा संयुक्त राष्ट्र वैश्विक सड़क सुरक्षा सप्ताह कब मनाया गया? सही आंसर होगा option D. So sixth UN global road safety week was observed from seventeenth to twenty three May 2021। तो इसका जो मेन मकसद रहा है वो यही रहा है कि जो भी सिटीज़ हैं, जो, जो काफ़ी ट्रैफिक जहाँ पर रहता है, इस तरह की सिटीज़ में जो व्हीकल्स की स्पीड है वो 30 किलोमीटर पर आवर की रखी जाए, ऐसा हमें टारगेट रखना चाहिए। और इसमें इन्होंने एक कैंपेन भी चलाया, लव 30 कैंपेन। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। तो पहला है हमारे पास वायरा जैन, क्या ये सिप्ला ने लॉन्च किया है? दूसरा है डीप कोवन, क्या ये डीआरडीओ ने लॉन्च किया है? जी हाँ, दोनों ऑप्शन आपके सही हैं। देखिए डिफेंस जो जो आपका डीआरडीओ है, defence research and development organisation, इसकी एक लेबोरेटरी है defence institute of physiology and allied sciences. तो इसने क्या किया है, एक एंटीबॉडी डिटेक्शन बेस्ड किट जिसका नाम है डीप कोवन, इसको लॉन्च किया है। और इसको ये इसने वैनगार्ड डायग्नोस्टिक्स प्राइवेट लिमिटेड के साथ मिलकर लॉन्च किया है। दूसरा अगर हम बात करें, सिप्ला आपको पता है ड्रग कंपनी है, ड्रग फार्मा कंपनी है, तो इसने अपनी R T P C R test kit test kit जिसका नाम है वायरा जेन, इसको लॉन्च किया है। किसके साथ मिलकर? ओबीओ बायोटेक्नोलॉजी सिस्टम्स के साथ मिलकर।
मार्च 2021 यानी fourth quarter of fiscal year 21 को समाप्त तिमाही में किस बैंक ने चौंसठ सौ पचास करोड़ रुपए का शुद्ध लाभ दर्ज किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So State Bank of India has reported a net profit of rupees six thousand four fifty crore for quarter ended March 2021। देखिए क्वार्टर फोर इसलिए कहा गया है क्योंकि जनवरी फरवरी मार्च, ठीक है, ये फोर्थ क्वार्टर होता है, तो इसके लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने चौंसठ सौ पचास करोड़ रुपए का एक नेट प्रॉफिट यहाँ पर दर्ज किया है इस क्वार्टर के लिए। और यहाँ पर पिछले साल की तुलना में अस्सी दशमलव एक चार प्रतिशत का जो है बढ़ोतरी यहाँ पर देखी गई है। और फ्रेंड्स एसबीआई ने ये भी कहा है कि ये फोर रुपीज़ पर इक्विटी शेयर का डिविडेंड भी जारी करेगा। इसका मतलब क्या हुआ फ्रेंड्स? देखिए डिविडेंड का मतलब क्या होता है? Dividend is a part of the profit that the company shares with its share holders. यानी जो कंपनी के शेयर होल्डर्स हैं, यदि कंपनी बहुत अच्छा प्रॉफिट कमा लेती है तो उसका कुछ हिस्सा वो अपने शेयर होल्डर्स में भी बांट देती है। तो यही कहने का मतलब है, डिविडेंड का मतलब है कि एसबीआई ने कहा है कि वो फोर रुपीज़ पर इक्विटी शेयर के हिसाब से डिविडेंड अपने शेयर होल्डर्स को पे करेगी। तो यहाँ पर आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि डिविडेंड का क्या मतलब होता है। और ये है friends board of directors SBI के। तो एसबीआई के चेयरमैन है दिनेश कुमार खारा और चार मैनेजिंग डायरेक्टर हैं सी एस शेट्टी, अश्विनी भाटिया, स्वामीनाथन जे और अश्विनी कुमार तिवारी। भारतीय रिजर्व बैंक सरकार को कितने रुपए का अधिशेष हस्तांतरित करेगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करंट और करेक्ट आंसर होगा option D. Reserve Bank of India will transfer a surplus of 99,122 crore rupees to the government of India. तो देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने डिसाइड किया है कि निन्यानवे हज़ार एक सौ बाईस करोड़ रुपए का जो सरप्लस अमाउंट है ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को जो है जारी करेगा। कितने मंथ का है ये? नौ मंथ का है, जुलाई 2020 से मार्च 2021 तक का। देखिए हुआ क्या, गवर्नमेंट पहले आरबीआई का जो एक, जो अकाउंटिंग ईयर होता था ये जुलाई से जून तक का होता था, ठीक है। लेकिन अब फिर क्या हुआ, जून के बाद आरबीआई ने कहा, जून के बाद कहा कि हम जुलाई से अपना अकाउंटिंग ईयर चेंज कर रहे हैं। तो अब जब जुलाई से, तो अब जुलाई से मार्च तक का इन्होंने अपना नौ मंथ का दिया है, क्योंकि जून में डिक्लेयर किया था तो उसके बाद जुलाई से शुरू हुआ तो जुलाई से मार्च तक का, इसलिए नौ मंथ का ही बैठ रहा है। वरना जो आरबीआई का अकाउंटिंग ईयर है ये अप्रैल से मार्च तक का है, पर क्योंकि जून में डिक्लेयर किया था इन्होंने कि हम अपना फाइनेंशियल ईयर ये चेंज कर रहे हैं, अकाउंटिंग ईयर चेंज कर रहे हैं, तो जुलाई से मार्च तक का ही अभी डिविडेंड यहाँ पर दिया गया है, सरप्लस यहाँ पर दिया गया है।
जबकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कितना एक्सपेक्ट किया था? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कहा था कि पचास हज़ार करोड़ रुपए तक का हमें 2021-22 तक के लिए हम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से एक्सपेक्ट करते हैं, लेकिन यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने काफ़ी ज़्यादा डिविडेंड यहाँ पर दिया है। तो आपको बता दिया कि आरबीआई का अकाउंटिंग ईयर अप्रैल से मार्च तक का है। सरप्लस का मतलब होता है आरबीआई को जो प्रॉफिट होता है तो उसका कुछ हिस्सा वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को ट्रांसफ़र कर देती है। साथ ही देखिए जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है इसने ये भी कहा है कि कंटिजेंसी रिस्क बफर ये 5.5% ये हम मेंटेन करके रखेंगे। इसका मतलब क्या है, देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अपने टोटल एसेट्स का 5.5% किसी आपातकाल स्थिति यानी इमरजेंसी फंड के रूप में रखेगी और बाकी का जो हिस्सा है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को ट्रांसफ़र कर देगी। तो कोई भी इस तरह के कभी-कभी जैसे कि जो जैसे कि अभी स्थिति चल रही है इकोनॉमी की, तो इस तरह की परिस्थिति आने के लिए ये पहले ही अपने एसेट्स का कुछ प्रतिशत अपने पास रिजर्व रखती है, तो 5.5% इसे बोलते हैं कंटिजेंसी रिस्क बफर। तो ये टोटल असेट जो है आरबीआई का उसका 5.5% अपने पास रखती है ताकि कोई भी अनफोर्सिन कंडीशन आ जाए, आपातकालीन स्थिति आ जाए तो वहाँ पर यूज़ किया जा सके। अच्छा, ये सरप्लस वाला मैटर क्या है? देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया आपको पता है 1934 में फाउंडेड हुआ था और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो एक्ट है 1935, तो ये मैंडेट करता है कि जो भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो प्रॉफिट है उसको सेंट्रल बैंक को ये ट्रांसफ़र करें, ठीक है, आरबीआई एक्ट 1934। हालांकि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कार्य करना कब से शुरू हुआ था? 1935 से शुरू करना, कार्य करना शुरू किया था और 1 अप्रैल 1935 से, और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया 1934 एक्ट की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो ये कहता है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो भी प्रॉफिट कमाता है वो सेंट्रल बैंक ऑफ जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उसको ट्रांसफ़र करेगा। तो यहाँ पर यही है, डिविडेंड पे कर रहा है यानी सरप्लस गवर्नमेंट को पे कर रहा है। अच्छा, आरबीआई कमाता कहाँ से है? देखिए जो government securities sale and purchase होता है उससे कमाता है, बैंक्स को जो लोन देता है उस पर इंटरेस्ट कमाता है। तो इस तरह के कई सारे साधन हैं आरबीआई के पास जहाँ से ये पैसा कमाता है। तो आई होप आप इस पूरे को अच्छे से समझ गए होंगे। निम्नलिखित में से कौन भारत पर केंद्रित सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय सबमरीन केबल प्रणाली का निर्माण कर रहा है? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option D. So Reliance Jio is constructing the largest international submarine cable system centered on India. जान लेते हैं इसके बारे में। देखिए Reliance Jio largest international submarine cable को लॉन्च कर रहा है, किसके साथ मिलकर? एक सबमरीन केबल सप्लायर है सबकॉम, इसके साथ मिलकर कर रहा है। तो इसके तहत ये दो नेक्स्ट जनरेशन केबल्स को जो है डिप्लॉय करेगा यानी बिछाएगा। तो देखिए एक तो है इसमें इंडिया एशिया एक्सप्रेस सिस्टम, ये क्या करेगा, इंडिया को सिंगापुर और इससे भी आगे तक कनेक्ट करेगा। दूसरा है इंडिया यूरोप एक्सप्रेस सिस्टम, ये इंडिया को मिडिल ईस्ट और यूरोप से कनेक्ट करेगा।
और फ्रेंड्स, ये एक हाई स्पीड सिस्टम होने वाला है जो कि करीब 16,000 किलोमीटर की दूरी तक दो दो सौ टेराबाइट्स पर सेकंड से अधिक की क्षमता प्रोवाइड करेगा। तो इससे जो है कंपनी के ग्राहकों को दूसरे देशों के लोगों से बातचीत करने में दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने पूर्ण के वाई सी पी पी आईज के संबंध में अधिकतम बकाया राशि 1 लाख रुपए से बढ़ाकर कितना कर दिया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So RBI has increased the maximum amount outstanding in respect of full KYC PPIs to 2 lakh rupees from rupees 1 lakh. समझेंगे इसको कि क्या कह रहा है क्वेश्चन में। देखिए, पीपीआई का मतलब होता है प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट्स। ये मैंने आपको पहले ही बताया था, जैसे कि जिन इस तरह के आपने देखा होगा ना, पेटीएम आप यूज़ करते हैं, गूगल पे आप यूज़ करते हैं, जिनसे कि आप सर्विसेज खरीद सकते हैं या फिर ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। ठीक है, अपने वॉलेट में आप पहले से ही पैसा रख सकते हैं जिससे कि आप कोई भी सर्विस खरीदना चाहें, कोई प्रोडक्ट खरीदना चाहें, तो इनको बोलते हैं प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट्स। एग्जाम्पल मैंने आपको बता दिए। एटीएम कार्ड भी इसी में ही आता है, जो आपका क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड होते हैं ये भी इन्हीं में ही आते हैं। तो अब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ये कहा है कि 2000 मार्च 31 2022 तक जो भी प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट्स हैं बैंक और नॉन बैंक संस्थानों की ओर से जो जारी किए गए हैं, ये 31 मार्च 2022 से लागू कर दिए जाएंगे। अच्छा, दूसरा पॉइंट उन्होंने क्या कहा है कि जो भी प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट्स जो ग्राहक यूज़ कर रहे हैं जिनका फुल केवाईसी हो गया है, केवाईसी यानी नो योर कस्टमर, अपने ग्राहक को जानो, ये पूरा हो चुका है, तो उनके लिए अब जो अपने वॉलेट में जो पैसा रख सकते हैं वो 1 लाख रुपए से बढ़ाकर अब 2 लाख रुपए कर दिया गया है। साथ ही रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ये कहा है कि देखिए, जो आपका कहीं कहीं जो आपके प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं तो इनका यूज़ करके आप पॉइंट ऑफ सेल टर्मिनल्स होते हैं वहाँ से आप पैसा भी निकाल सकते हैं। जैसे एटीएम होते हैं इसी तरह के टर्मिनल होते हैं, तो जो प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट्स आपके पास होते हैं इनकी सहायता से आप वहाँ से पैसा भी निकाल सकते हैं। तो वहाँ पर भी आरबीआई ने कहा है कि 10,000 पर मंथ आप निकाल सकते हैं और एक बारी में 2,000 रुपये की ट्रांजैक्शन आप इसमें कर सकते हैं। पहले 1,000 रुपये की, और यहाँ पर जो है जो टीयर 1 और 2 जो सिटीज़ हैं इनके लिए 1000 रुपीज़ की कैप यहाँ पर लगाई गई है, बाकी सेंटर्स के लिए 2000 रुपीज़ की लगाई गई है। स्मार्ट सिटी मिशन योजनाओं को लागू करने के लिए किस राज्य ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option B, Jharkhand has clinched first rank for implementing smart city mission schemes. तो ये जो रैंक है ये union ministry of housing and urban affairs द्वारा जारी की गई है और झारखंड ने इसमें पहला स्थान प्राप्त किया है स्मार्ट सिटी मिशन स्कीम को रन करने के लिए।
और राजस्थान इसमें दूसरे नंबर पर रहा है। झारखंड की बात करें तो यहाँ के सीएम है हेमंत सोरेन, गवर्नर है यहाँ की द्रौपदी मुर्मू और कैपिटल है रांची। झारखंड से जुड़े हुए हम कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की बात करें तो बोकारो स्टील प्लांट और Tata iron and steel company यानी टिस्को ये जमशेदपुर झारखंड में है। साथ ही Ichagarh bird sanctuary, Chandrapura bird sanctuary, Jawaharlal Nehru zoological garden, Tenughat bird sanctuary, Dalma wildlife sanctuary, Bhagwan Birsa zoological gardens, Betla national park ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, Palamau tiger reserve and Tatolai hot water stream ये सभी झारखंड में है। साथ ही सरंदा फॉरेस्ट ये झारखंड में, इसको आप याद रखिएगा, नोट कर लीजिएगा। आप जानते होंगे कि बहुत महान ट्राइबल लीडर रहे हैं बिरसा मुंडा, तो बिरसा मुंडा को धरती अब्बा के नाम से जाना जाता है, यानी फादर ऑफ द अर्थ के नाम से जाना जाता है। ये क्वेश्चन एक बार पीसीएस में पूछा गया था, उड़ीसा पीसीएस में ही पूछा गया था। और आपको बता दें कि नीलांबर पीताम्बर जल समृद्धि योजना, पोतो हो खेल विकास स्कीम और बिरसा हरितग्राम योजना और किसान फसल राहत योजना, ये सभी झारखंड द्वारा लॉन्च की गई हैं। इसमें ये बिल्कुल लेटेस्ट है, किसान फसल राहत योजना, इसको आप याद रखिएगा। प्रसूति नालव्रण की समाप्ति के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option D, international day to end obstetric fistula is observed on May 23। तो जो ये ऑब्स्टेट्रिक फिस्चुला है ये एक ट्रेजिक चाइल्ड बर्थ इंजरीज है और इसका इस बार थीम रहा है women's rights are human rights and fistula now. OP Bhardwaj जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस खेल से संबंधित थे? तो ये बॉक्सिंग से संबंधित थे। आप देख भी सकते हैं India first Dronacharya awardee coach OP Bhardwaj dies at 82 after prolonged illness. Prolong मतलब कि बहुत लंबे समय से जो चल रही होती है। तो ये बॉक्सिंग कोच थे और इंडिया के पहले द्रोणाचार्य, द्रोणाचार्य अवार्ड जिन्हें मिला था बॉक्सिंग में, ये इस तरह के पहले कोच थे भारत के। 1985 में, 1985 में इन्हें ये द्रोणाचार्य अवार्ड मिला था। और ये इंडिया के नेशनल बॉक्सिंग कोच भी रहे हैं 1968 से 1989 तक और नेशनल सेलेक्टर के रूप में भी इन्होंने कार्य किया है। प्रशांत महापात्रा जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस खेल से जुड़े हुए थे? तो इसका सही आंसर होगा option C. So Prashant Mahapatra Mohapatra who passed away recently was associated with cricket. तो देखिए उड़ीसा क्रिकेट टीम के कैप्टन थे और बीसीसीआई मैच रेफरी भी ये रह चुके हैं। और इसी तरह की हमने एक न्यूज़ हाल ही में क्या पढ़ी थी कि राजेंद्र सिंह जडेजा जो कि सौराष्ट्र क्रिकेटर थे और बीसीसीआई रेफरी थे, इनका भी हाल ही में निधन हो गया है।
चमन लाल गुप्ता, जिनका हाल में निधन हो गया, केंद्र सरकार में किस पद पर कार्य कर चुके थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So Chaman Lal Gupta was the Union Minister of State, Ministry of Food, Union Ministry of State, Ministry of Defence, Union Minister of State, Ministry of Civil Aviation. तो इन तीनों में कार्य कर चुके हैं राज्य मंत्री के रूप में, केंद्रीय राज्य मंत्री के रूप में। तो बीजेपी के लीडर रहे हैं और फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर रहे हैं और जम्मू कश्मीर के उधमपुर कॉन्स्टिट्यूंसी से भी ये लोकसभा के लिए चुने गए हैं। बाकी आपको मैंने बता दिया कि इन सब मिनिस्ट्रीज़ में ये कार्य कर चुके हैं। रिजर्व बैंक इनोवेशन हब के मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A, Rajesh Bansal has been appointed as the Chief Executive Officer CEO of the Reserve Bank Innovation Hub RBIH. So Reserve Bank Innovation Hub ने राजेश बंसल को अपना मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर नियुक्त किया है। रिजर्व बैंक इनोवेशन हब यानी आरबीआईएच ये एक इकोसिस्टम का निर्माण करेगा जो फाइनेंशियल सर्विसेज और प्रोडक्ट को बढ़ाने पर फोकस करेगा। ये फाइनेंशियल इंक्लूजन को भी बढ़ाने में मदद करेगा। साथ ही आपको बता दें कि ये जो आरबीआईएच है इसको एक इंडिपेंडेंट बोर्ड मैनेज करेगा। कई सारे इसमें मेंबर्स रहने वाले हैं और इन्फोसिस के co founder and former chairman Senapati Krishna Gopalakrishnan को आरबीआईएच के पहले चेयरपर्सन के रूप में नियुक्त किया जा चुका है। आरबीआई से जुड़े अगर हम हाल ही के Current Affairs की बात करें तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने हाल ही में जो जोश जे कट्टून हैं इनको एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बनाया है। कई सारे एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर होते हैं तो उनमें से एक इनको भी नियुक्त किया गया है। इसी तरह रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने सेंट्रल गवर्नमेंट को 99,122 करोड़ रुपए का सरप्लस अमाउंट ट्रांसफ़र करने का निर्णय लिया है। साथ ही टी रविशंकर इनको one of the deputy RBI governors बनाया गया है और ये बीपी कनुंगो इनको रिप्लेस करेंगे। आगे बढ़ते हैं। किस राज्य ने मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना की शुरुआत की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So Uttarakhand state launched Mukhyamantri Vatsalya Yojana. ये हैं उत्तराखंड के हाल ही में बने नए मुख्यमंत्री, जानते होंगे आप, काफ़ी चर्चा में रहे तीरथ सिंह रावत। तो देखिए, इस योजना के तहत उत्तराखंड गवर्नमेंट उन सभी बच्चों की जिम्मेदारी लेगी जिन्होंने अपने पेरेंट्स को कोविड नाइन्टीन के कारण खो दिया है।
बात करते हैं उत्तराखंड की। उत्तराखंड की गवर्नर हैं बेबी रानी मौर्य। यहाँ पर दो कैपिटल्स हैं, विंटर कैपिटल देहरादून है और समर कैपिटल गैरसैंण है। Valley of flowers national park, Nanda Devi national park, Jim Corbett national park, Gangotri national park, Govind Pashu Vihar national park, Rajaji national park and Sona Nadi wild life sanctuary, ये सभी उत्तराखंड में है। साथ ही हरिद्वार कुंभ मेला, हरेला मेला, उत्तरायणी मेला, नंदा देवी राजजात और रमन, ये सभी उत्तराखंड में मनाए जाते हैं। और जो ये रमन है ये यूनेस्को की जो intangible cultural heritage of humanity list है इसमें शामिल है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, तो इन सभी को आप नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। उत्तराखंड से जुड़े हाल ही के Current Affairs की अगर हम बात करें तो जो हमारे ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्टर हैं अर्जुन मुंडा, इन्होंने हाल ही में जीआई महोत्सव इसका उद्घाटन किया। कहाँ पर किया? मसूरी में स्थित Lal Bahadur Shastri national academy of administration में, जहाँ पर कि जो आईएएस चुने कर जाते हैं उनकी ट्रेनिंग होती है यहाँ पर। साथ ही former Uttarakhand BJP president and union minister Bachi Singh Rawat, इनका भी हाल ही में निधन हो गया है, ये उत्तराखंड से थे। साथ ही आईबीएम ने उत्तराखंड गवर्नमेंट के साथ एमओयू साइन किया है, किस लिए? To introduce STEM for girls, STEM, इसका मतलब होता है science, technology, engineering and maths या मैथमेटिक्स। साथ ही आईटीबीपी ने water sports and adventure training institute इसको भी सेटअप किया है उत्तराखंड में। और ये सभी भी उत्तराखंड से जुड़े हुए Current Affairs हैं, जैसे कि इंडिया का पहला पॉलिनेटर पार्क, ये भी उत्तराखंड के हल्द्वानी में सेटअप किया गया है। आपको पता होगा उत्तराखंड के चमोली में ग्लेशियर ब्रेक हुआ था, जिससे कि एनटीपीसी का तपोवन प्रोजेक्ट ये पूरी तरह से डैमेज हो गया था। साथ ही उत्तराखंड गवर्नमेंट ने मनरेगा में जो वर्किंग डेज हैं ये 100 से बढ़ाकर 150 कर दिए हैं। और उत्तराखंड ने शिवालिक रेंज के लिए पहला आर्बोरिटम, यानी जिसे आप कह सकते हैं कि बोटानिकल गार्डन, इसको भी सेटअप किया है। और इंडिया का फर्स्ट फॉरेस्ट हीलिंग सेंटर ये भी उत्तराखंड के रानीखेत में इनोग्रेट किया गया है। और आसन कंजर्वेशन रिजर्व ये उत्तराखंड की पहली रामसर साइट बनी है या फिर रामसर वेटलैंड बनी है। डॉक्टर श्री कुमार बनर्जी, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस आयोग के पूर्व अध्यक्ष थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. Doctor Shri Kumar Banerjee who passed away recently was the former chairman of Atomic Energy Commission. तो डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी में सेक्रेटरी के रूप में कार्य कर चुके थे, इसीलिए ये एटॉमिक एनर्जी कमीशन के पूर्व चेयरमैन थे, क्योंकि जो डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के सेक्रेटरी होते हैं वही चेयरमैन होते हैं इसके। और 2009 से 2012 तक इनका कार्यकाल रहा। इससे पहले ये Bhabha atomic research centre BARC में डायरेक्टर के रूप में भी कार्य कर चुके थे। 2005 में इन्हें पद्मश्री मिला और 1989 में शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार इनको मिला है।
साथ ही आपको बता दें कि इंडियन एटॉमिक एनर्जी कमीशन, इसकी स्थापना अगस्त 1948 में की गई थी और फिर फर्स्ट ऑफ मार्च 1958 में इसका नाम कर दिया गया atomic energy commission of India और इसको डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के तहत ला दिया गया। आपको बता दें कि जो ये डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी है ये सीधे सीधे प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया के कंट्रोल में आता है। इसका हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में है और होमी जहांगीर बाबा ये atomic energy commission of India के फर्स्ट चेयरमैन थे। आगे बढ़ते हैं। चीन के हाइब्रिड चावल के जनक का नाम बताइए जिनका हाल ही में निधन हो गया। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option D. So Yuan Longping is known as China's father of hybrid rice and he has recently passed away. तो देखिए जो ये लुआंग लोंगपिंग हैं, इन्होंने high yield rice varieties develop की थी और इसीलिए इन्हें फादर ऑफ हाइब्रिड राइस बोला जाता है। आपको बता दें कि पूरी दुनिया में चावलों को, चावलों का जो वन फिफ्थ चावल है, टोटल चावल का वन फिफ्थ अगर आप माने प्रोडक्शन, तो इन्हीं के द्वारा डेवलप की गई हाइब्रिड स्पीसीज से आता है। और इन्होंने 2004 में वर्ल्ड फूड प्राइज़ भी जीता था। नरेंद्र बत्रा को किस खेल निकाय के अध्यक्ष के रूप में फिर से नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option D. Narendra Batra has been reappointed as the president of International Hockey Federation, जिसे आप एफ I H भी बोलते हैं। तो तीन साल के लिए इनकी फिर से रीअपॉइंटमेंट की गई है, 2024 तक रहेंगे ये। आपको बता दें कि जो ये इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन यानी एफ I H है, इसका हेडक्वार्टर्स लुसेन स्विट्जरलैंड में है। और इसी के साथ जो ये नरेंद्र बत्रा हैं, ये इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के भी प्रेसिडेंट हैं और इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के मेंबर भी हैं। G twenty global health summit में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So Suresh Prabhu represented India at the G twenty global health summit. तो आप जानते होंगे इनको, ये पहले रेलवे मिनिस्टर, रेलवे मिनिस्टर रह चुके हैं इसी एनडीए गवर्नमेंट में और कॉमर्स मिनिस्टर भी रह चुके हैं। तो जानते हैं, देखिए 21 मई को जी ट्वेंटी की ये समिट हुई है, ग्लोबल हेल्थ समिट हुई है। कहाँ पर? रोम में हुई है, यानी इटली में हुई है। तो यूरोपियन कमीशन और इटली ने मिलकर इसको आयोजित की है। आपको बता दें कि इटली की जो चेयरमैनशिप है जी ट्वेंटी की, ये इटली के पास है इस साल। और साथ ही आपको बता दें कि India was represented by its Sherpa for G twenty Suresh Prabhu. Sherpa, Sherpa यानी कि प्रतिनिधि या फिर एक्सपर्ट जो एक कंट्री अपनी ओर से भेजती है किसी सबमिट में। तो फिलहाल सुरेश प्रभु हैं, जी ट्वेंटी में भी यही हैं और जी सेवन में भी यही हैं। तो क्वेश्चन बन सकता है कि भारत के जी सेवन और जी ट्वेंटी में शेरपा कौन है? तो आंसर होगा सुरेश प्रभु।
और इसमें यहाँ जो लीडर्स हैं, जी ट्वेंटी लीडर्स हैं, इन्होंने रोम डिक्लेरेशन पर भी जो है इसको साइन किया है, इसको अडॉप्ट किया है। इसका मकसद वही है कि कोविड नाइन्टीन से किस तरह से बाहर आए, बाहर आया जा सके और किस तरह से फ्यूचर में इस तरह की पेंडेमिक सिचुएशन से निपटा जा सके। जी ट्वेंटी मेंबर्स हैं ये सभी, याद रखिएगा। कभी-कभी ऑप्शन में आ जाता है कि इनमें से कौन जी ट्वेंटी मेंबर नहीं है, चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं। इसी तरह जी सेवन का भी आप याद रखिएगा। तो Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Republic of Korea, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, Turkey, United Kingdom, United States के साथ साथ यूरोपियन यूनियन भी इसका मेंबर है। और जो जी ट्वेंटी समिट होगी 2022 में, इसे इंडोनेशिया होस्ट करेगा और भारत करेगा जो 2023 में, 2023 में। और साथ में आप सभी Current Affairs Funda को Telegram पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सॉल्यूशन पा सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की playlist दी गई है, इसको आप ज़रूर देखें। अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड Telegram पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.